दोस्तों, आज अगर आप बकरी पालन व्यवसाय की शुरुआत करना चाहते हैं तो आपको सरकार पांच लाख रुपए का लोन दे रही है और इस लोन की सबसे बढ़िया खास बात है कि आपको बैंक में किसी गारंटर को लेकर जाने की आवश्यकता नहीं होगी। आपको पांच लाख रुपए का लोन बिना गारंटी पर दिया जा रहा है। बस शर्त इतनी है कि आपके पास कम से कम तीन बीघा जमीन होना जरूरी है और केवल जमीन के कागजात जैसे खसरा नंबर और जमाबंदी को लेकर ही आपको बैंक जाना होगा। वहां पर आपको आसानी से बैंक द्वारा लोन दिया जाता है। अब बता दें, लोन की प्रोसेस अभी वर्तमान में राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, मध्य प्रदेश जैसे राज्यों में सरकार की ओर से चलाई जा रही है और वैसे इस योजना की आवेदन प्रोसेस प्रक्रिया है लगभग सभी राज्यों में चलाई जाती है। वैसे आप बकरी लोन की पूरी जानकारी के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से पूरी चेकआउटिंग कर सकते हैं कि आखिर बकरी लोन कितना दिया जाता है और बकरी लोन के लिए क्या-क्या बेनिफिट होंगे, बकरी लोन कितनी रखेंगे तो किसान को कितना मुनाफा होगा, हर महीने 20 से तीस हजार रुपए की आय किसान कितनी बकरियों के माध्यम से कर सकता है, इसकी जानकारी वहां लिंक के माध्यम से आप ले सकते हैं। तो आइए जानते हैं बकरी लोन के लिए जरूरी डॉक्यूमेंट किसान के पास क्या होने चाहिए। तो इसमें सबसे पहले किसान का आधार कार्ड और दो नंबर पर वही डॉक्यूमेंट जो आपके पास जमीन है उसी जमीन के कागजात जैसे खसरा नंबर और जमाबंदी और बैंक खाता होना जरूरी है। किसान जहां से आप बैंक अकाउंट के तहत लोन लेना चाहते हैं उसी बैंक का बैंक अकाउंट होना जरूरी है। पैन कार्ड और पासपोर्ट साइज फोटो और मोबाइल नंबर, ये जरूरी डॉक्यूमेंट हर किसान के पास होना जरूरी है। अगर आप बकरी पालन व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं और नजदीकी बैंक शाखा से लोन लेना चाहते हैं तो आपको इन डॉक्यूमेंटों को लेकर ही जाना होगा। चलिए किसान भाइयों, अब ये बात करते हैं कि बकरी लोन के तहत किसान को कितनी ब्याज दर चुकानी पड़ती है। वैसे आपको बता दें, सामान्य ब्याज दर बैंक की सात परसेंट होती है, लेकिन हर किसान को हर राज्य में पशु किसान क्रेडिट कार्ड बैंक की तरफ से दिया जाता है। अगर आपने पशु किसान क्रेडिट कार्ड को बना लिया है तो फिर आपको तीन परसेंट की subsidy दी जाएगी। मात्र चार प्रतिशत ब्याज पर पशु लोन दिया जाता है। अब इस पशु लोन में आप गाय, भैंस, बकरी, ऊंट, कोई भी पशु या दुधारू पशुओं पर लोन लेना चाहते हैं या फिर कोई मांस के लिए आप व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं तो आपकी इच्छा है आप कौन से पशुओं पर लोन लेना चाहते हैं, तो सभी की समान प्रक्रिया से लोन दिया जाता है। अब चलिए बात करते हैं कि सरकार जिस प्रकार बकरी पालन व्यवसाय के लिए पांच लाख रुपए का लोन दे रही है तो इस लोन को वापस चुकाने के लिए कितना समय सरकार की ओर से, बैंक की ओर से दिया जाता है। तो किसान साथियों, अगले तीन से पांच साल का समय दिया जाता है। अगर आप पांच लाख रुपए का लोन ले रहे हैं और बीस से चालीस बकरियों के बीच में इस लोन की प्रक्रिया रखते हैं तो फिर आपको तीन साल का समय दिया जाता है और एक किस्त के बीच में अंतराल छह महीने का होना चाहिए, यानी तीन साल में आपको छह छह महीने की अलग अलग किस्तों के रूप में इन पैसों को जमा करवाना होता है, वरना आपको ब्याज दर में ज़्यादा देनी पड़ सकती है, क्योंकि बैंक के नियमों के अनुसार जितना समय अंतराल ज़्यादा होगा तो आपको ब्याज दर भी ज़्यादा देनी पड़ सकती है। तो किसान साथियों, बैंक और ब्याज दर के बारे में हमने इस वीडियो में पूरी जानकारी आपको अच्छी तरह बताने की कोशिश की है। इसके अलावा भी अगर आपके कोई भी डाउट या कंक्लूजन है तो कमेंट बॉक्स बिल्कुल खाली है, वहां पर आप पूरी जानकारी पूछ सकते हैं, या फिर आप लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है उस लिंक के माध्यम से बकरी लोन या अन्य पशुओं पर किसी भी प्रकार का लोन लेना चाहते हैं तो उसके बारे में भी पूरी जानकारी बताई गई है, वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं जानकारी आपको अच्छी तरह क्लियर हो गई है। इसके अलावा कोई भी डाउट या सवाल होंगे तो आप कमेंट बॉक्स में पूछना, हम आपको नए वीडियो के साथ एक बार फिर मिलेंगे। तब तक के लिए किसान साथियों, जय हिंद, जय भारत।